नमस्कार, मैं Alok Tiwari आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं और आज के इस वीडियो में हम आपके सामने वर्ष 2022 में पड़ने वाले सूर्य ग्रहण के बारे में संपूर्ण चर्चा करने जा रहे हैं। प्रिय साथियों, सूर्य ग्रहण आकाश मंडल में होने वाली एक ऐसी खगोलीय घटना है जिसका प्रभाव पृथ्वी वासियों के ऊपर, चाहे वह मानव हो या कोई जीव जंतु हो या पेड़ पौधे हों, सबके ऊपर कोई न कोई प्रभाव पड़ता है। जब भी कोई इंसान सूर्य ग्रहण के बारे में सुन लेता है तो वह डर भी जाता है कि कोई अनहोनी घटना घटित हो सकती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। सूर्य ग्रहण एक विशेष दिन होता है। इस दिन आप कोई भी तांत्रिक सिद्धि प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि वर्ष 2022 में कितने और कब कब सूर्य ग्रहण हैं और इनका भारतवर्ष पर क्या प्रभाव होने वाला है। यह जानकारी काशी द्वारा प्रकाशित महावीर पंचांग के माध्यम से आपके सामने प्रस्तुत की जा रही है। वर्ष 2022 का पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल 2022 दिन शनिवार को पड़ेगा, जो कि वैशाख अमावस्या को है। यह ग्रहण खंड सूर्य ग्रहण के रूप में होगा। यह ग्रहण दक्षिण पश्चिम अमेरिका, पैसिफिक, अटलांटिक एवं अंटार्कटिका के क्षेत्रों में ही दिखाई देगा। भारतवर्ष में किसी भी क्षेत्र में यह दिखाई नहीं देगा। भारतीय मानक समय के अनुसार पर यह ग्रहण दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट से प्रारंभ होकर सायं चार बजकर सात मिनट तक दिखाई देगा, लेकिन यह भारतवर्ष में कहीं भी दिखाई नहीं देगा। भारतवर्ष में दिखाई न देने के कारण भारतवर्ष में इसका कोई भी धर्मशास्त्रीय प्रभाव नहीं होगा, इसलिए इसकी कोई विस्तृत जानकारी आपके सामने प्रस्तुत नहीं की जा रही है। इससे घबराने की आवश्यकता नहीं है। वर्ष 2022 का दूसरा सूर्य ग्रहण 25 अक्टूबर 2022 दिन मंगलवार को है। यह भी खंड सूर्य ग्रहण के रूप में ही है, जो कि कार्तिक की अमावस्या को है। भारतवर्ष में यह सूर्य ग्रहण ग्रस्तास्त खंड सूर्य ग्रहण के रूप में दिखाई देगा। भारतीय मानक समय के अनुसार इसका स्पर्श दिन में चार बजकर उनतीस मिनट पर तथा मोक्ष पाँच बजकर बयालीस मिनट पर होगा। इस सूर्य ग्रहण का अद्भुत दृश्य खुली आंखों से भी देखा जा सकेगा, क्योंकि सूर्यास्त का समय रहेगा। देश के अलग-अलग स्थानों पर इस सूर्य ग्रहण के स्पर्श का समय अलग-अलग होगा तथा मोक्ष भी सूर्यास्त के स्थानीय समय के अनुसार पर अलग-अलग होगा।
जब भी सूर्य ग्रहण होता है, प्रत्येक राशि वालों के ऊपर कोई न कोई प्रभाव अवश्य छोड़कर जाता है। किसी राशि के लिए शुभ होता है, किसी राशि के लिए अशुभ होता है, लेकिन इसका प्रभाव 15 से 20 दिनों तक ही रहता है। उसके बाद फिर से इसका प्रभाव नॉर्मल हो जाता है, प्रभाव समाप्त हो जाता है। आइए अब हम यह जानते हैं कि प्रत्येक 12 राशि वालों के लिए क्या-क्या शुभ अशुभ परिणाम होने वाला है। मेष राशि वालों के लिए स्त्री कष्ट है, वृष राशि वालों के लिए सुख है, मिथुन राशि वालों के लिए चिंता है, कर्क राशि वालों के लिए व्यथा है, पीड़ा है, सिंह राशि वालों के लिए श्री है, अर्थात उनकी कहीं न कहीं से उन्नति होगी, कन्या राशि वालों के लिए क्षति है, तुला राशि वालों के लिए घात है, वृश्चिक राशि वालों के लिए हानि है, धनु राशि के लिए लाभ है, मकर राशि वालों के लिए सुख है, कुंभ राशि वालों के लिए मान नाश, अर्थात कहीं न कहीं से आपका अपमान हो सकता है, मीन राशि वालों के लिए मृत्यु तुल्य कष्ट हो सकता है। भारतवर्ष के कुछ प्रमुख स्थानों में इस सूर्य ग्रहण के स्पर्श एवं मोक्ष की समय सारणी आपके सामने प्रस्तुत की जा रही है। आप जिस भी क्षेत्र में निवासरत होंगे, इस सारणी के माध्यम से आप अपने क्षेत्र में सूर्य ग्रहण के स्पर्श एवं मोक्ष के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इस तरह से इस वीडियो के माध्यम से आपके सामने वर्ष 2022 में पड़ने वाले सूर्य ग्रहण के बारे में जानकारी प्रस्तुत की गई। सूर्य ग्रहण हो अथवा चंद्र ग्रहण, दोनों के कोई न कोई शुभ अशुभ परिणाम अवश्य प्राप्त होते हैं। वे कौन-कौन से शुभ अशुभ परिणाम प्राप्त होते हैं उसकी जानकारी वीडियो के माध्यम से हमारे चैनल पर उपलब्ध है। उस वीडियो को देख करके आप उसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब मुझे आज्ञा दीजिए, मिलते हैं अगले किसी ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बम बम भोलेनाथ की जय, जय गुरुदेव।